आज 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 आपको मैं लिटेश्ट जोब्स के बारे में बता रहा हूं एपीएस्ट जोब्स 2020 जूनियर इंजिनियर्स में पांसो से भी ज्यादा पदों पर निकली बरतिया एक लाग दज़र मिलेगी शेंडरी एपीएस्ट जूनियर इंजिनियर्स रिक्वाइर्मेंट दोज औरवीज यानि एपीएस्ट में डिप्लोमा होल्डर्स और ग्रेजवेशन होल्डर्स के लिए बहुत ही सुनेरा आफसर है नई दिली असम पब्लिक सर्विस कमिस्ट की ओर से एंजिनियर के कुल पांसो से ज्यादा पदों पर नोडिपिकेशन जारी करके आवेदन मांगे हैं इच्छुक और योगे अमीदवार विवाग की ओपीशियल बेव साइट पर जाकर अपलाई कर सकते हैं मैं इसका लिंक निचे वीडियो के लाइश्ट में दिया हुआ है पद विवरन पदों की संक्या पांसो से ज़्यादा पदों पर पद का नाम जूनियर इंजिनियर 344 पद हैं असिस्टेंट इंजिनियर के 222 पद हैं असिस्टेंट आर की टेक्ट के 11 पद हैं जुनियर इंजिनियर जई के लिए आवेदन कर रहे उमिद्वार के पास सरकार से मनता प्राप्त संस्तान से सीविल इंजिनियर में तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए Assistant Engineer A.E.E. के लिए उम्मीदवार के पास मान्ता प्रप्त UNIVA आवेदन करने की अंतिमतिति 17 अगस 2020 तक है आयू सिमा उम्मीदवारों की न्यूदाम U 21 वर्स और अधिकतम U 38 वर्स निजाज की गई है वेतन जुनिर इंजिनियर उमीदवार को 14,000 से 6,500 रुपे परती महा की सेलरी मिलेगी इनका ग्रेड पे 8,700 रुपे परती महा होगा असिस्टन्ट इंजिनियर एई सीविल में मीदवारों को 30,000 से 1,10,000 रुपै परती महाँ की सेलरी मिलेगी इनका ग्रेड पे 12,700 रुपै परती महाँ होगा असिस्टन्ट आर्किटेक्ट चैनित मिदवार को 30,000 से 1,10,000 रुपए परती महा की सेलरी मिलेगी इनका ग्रेड पे 12,700 रुपए परती महा होगा आविदन सुलक समाने वरके मिदवारों को 500 रुपए का आविदन सुलक देना होगा वहीं SC, ST, OBC, MOBC वरके मिदवारों को 1,500 रुपए का बुगदान करना होगा अमिदवारों को चैन परकिरिया के तहत लिकित प्रिक्षा देनी होगी और इसके बाद इन्हें इंट्रव्यू से भी गुजरना होगा ऐसे करें आविदन उप्रोक्त पदों पराविदन करने के लिए उमिदवार विवाक की वेवसाइड www.apsc.nic.in पर अपलाई कर सकते हैं अगर मेरे द्वारादी की जानकर ये आपको अच्छे लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना नहीं बिले